हेलो गाइज, आप सभी साथियों का स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल toppers hint पर। तो डेली की तरह हम लोग आज भी मॉर्निंग अपडेट लेकर आए हैं। जितनी इंपॉर्टेंट अपडेट आज के न्यूज़पेपर में आई है और आप सभी के काम की है, वो सारी की सारी अपडेट हम लोग देखने वाले हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करें उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ आप पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे आपको इसी प्रकार की सारी रियल और ऑथेंटिक अपडेट आपको मिलती रहे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। चलिए गाइस, तो आज हम लोग बात करने वाले हैं KVS PRT की बेस्ट बुक के बारे में। जैसा कि आपको पता है कि केवीएस की वैकेंसी आ चुकी है, उसका आवेदन हो रहा है, तो आप सभी लोगों को चाहिए उसकी एक बेस्ट बुक। हम बात करने वाले हैं चक्षु पब्लिकेशन की बेस्ट बुक के बारे में। आप सभी लोगों को ये जो बुक है वो मार्केट में आराम से मिल जाएगी। इसमें आपको जनरल English, सामान्य विज्ञान, Hindi, तार्किक योग्यता, कंप्यूटर जानकारी, हर एक चीज आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, वो भी लेटेस्ट पैटर्न और सिलेबस के अकॉर्डिंग मिलेगा। इसमें आपको 2000 से ज्यादा बहुविकल्पीय क्वेश्चन भी मिलेंगे। ये स्टडी गाइड जो है आपको मार्केट के सभी बुक्स स्टोर पर आपको मिल जाएगा, ऑनलाइन भी आपको मिल जाएगा, जिसकी लिंक मैंने DRISCRIPTION बॉक्स में दे दी है, तो जाकर आप लोग इसको ले सकते हैं। बेस्ट बुक है। सबसे पहले यहाँ पर हम बता दें, UP SI की जो भर्ती हुई थी इसमें इतनी ज़्यादा धांधली हुई है, आए दिन इसमें निकल के आता है कि किसको गिरफ्तार किया, कितने लोगों को गिरफ्तार किया, डेढ़ सौ से ज़्यादा कॉलेज जो है वो ब्लैक लिस्ट किए गए, बहुत सारी दिक्कतें हुई। और पुलिस विभाग ने यहाँ पर और भी कल जो है कुछ गिरफ्तारियाँ की है। यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा है कि एसआई भर्ती फर्जीवाड़े में ग्यारह और पर केस हुआ, तीन गिरफ्तार हैं, अभ्यर्थी से पंद्रह लाख लेकर गिरोह ने पास कराई थी परीक्षा। एसआई भर्ती परीक्षा 2020-21 में एक और फर्जीवाड़ा सामने आया है। हुसैनगंज थाने में 11 के खिलाफ केस दर्ज कर तीन को गिरफ्तार कर दिया गया है। यह कार्रवाई उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड की ओर से दर्ज कराई गई है। एफआईआर पर की गई है और मामले में जौनपुर के अभ्यर्थी रितेश कुमार व गिरोह के प्रतापगढ़ निवासी अतुल यादव, किला चौराहा आसियाना के अजय चौहान, यानी यहाँ पर सभी के जो है नाम दिए गए हैं जिनको जो है यहाँ पर जिनके खिलाफ यहाँ पर जो है केस किया गया है और तीन लोगों को गिरफ्तार भी किया गया है। इसमें मेन मामला क्या है वो आप यहाँ देख सकते हो। यहाँ पर लिखा था चालाकी में फंसा रितेश, दलाल ने रख ली थी मार्कशीट तो कोर्ट से लाया था भर्ती का आदेश। भर्ती बोर्ड के अध्यक्ष राजकुमार विश्वकर्मा ने बताया कि रितेश को सात मई 2022 को शारीरिक व अभिलेखों के परीक्षण के लिए बुलाया गया था। रितेश शैक्षणिक दस्तावेजों की फोटो कॉपी लेकर पहुंचा तो उसे मूल प्रति लेकर आने को कहा गया। इस पर वह हाईकोर्ट पहुंच गया। वहां से आदेश पारित होने पर फोटोकॉपी के आधार पर रितेश को चयन प्रक्रिया में शामिल किया गया। नियुक्ति पत्र के लिए गत तेरह दिसंबर को वह बोर्ड के समक्ष पेश हुआ। वहां अधिकारियों ने मूल दस्तावेजों के बारे में कड़ाई से पूछताछ की। इस पर रितेश ने बताया कि उसने भर्ती के लिए अजय चौहान को पंद्रह लाख रुपए दिए थे। अजय ने उसके मूल दस्तावेज भी रख लिए रख लिए थे। वह साढ़े तीन लाख रुपए की और मांग कर रहा था, इस इसीलिए फोटोकॉपी के सहारे शामिल हुआ था। ठीक है, तो यहाँ देख सकते हो। और अब तक जो है टोटल 120 लोग जो है गिरफ्तार हो चुके हैं, यानी कि सबसे ज़्यादा अगर हम कहें कि धांधली हुई है तो वो इसी भर्ती में देखने को मिली है। 120 से ज़्यादा लोग इसमें अभी तक गिरफ्तार हो चुके हैं। चलिए आगे देखते हैं। इसमें और भी लिखा है कि एसआई भर्ती फर्जीवाड़ा में 27 मिनट में दे दिए एक सौ अट्ठावन सही जवाब। ठीक है, ये भी चीज़ें देख रहे हो। अभी देखो इसमें एक चीज़ और भी है, जिन लोगों ने बहुत ही जल्दी जल्दी क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया वो लोग तो पकड़ लिए गए, लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो बहुत धीरे धीरे से चालाकी भरे जो है नकल किए हैं, वो लोग अभी भी नहीं पकड़े गए हैं।
देख सकते हैं किस हिसाब से यहाँ पर फर्जीवाड़ा हुआ है। 20 लाख में बना रहे थे एसआई, यहाँ पर आप देखिए 80 सवालों के 13 तो 44 के महज 5 मिनट में दे दिए जवाब। मतलब देख रहे हो यहाँ पर किस हिसाब से धांधली हुई है। तो ये चीज़ें अब देखना ये होगा कि इस भर्ती का जो है भविष्य किधर की तरफ जाता है, क्या भर्ती रुकती है, स्टे लगता है, क्या हो रहा है मामला इसमें, या भर्ती को ऐसे ही करा दिया जाता है, वो तो बाद की बात है कि यूपी पीआरपीबी क्या करती है वो तो बाद में देखने को मिलेगा। चलिए अगली बात करें तो यहाँ पर 4 वर्ष डीएलएड प्रशिक्षुओं को भर्ती का इंतजार, प्राथमिक शिक्षक भर्ती का इंतजार जो है, चाहे वो डीएलएड वाले साथी हों चाहे बीएड वाले साथी हों, सभी लोग कर रहे हैं, लेकिन सिर्फ और सिर्फ उसका इंतजार ही हो रहा है। बाकी यहाँ पर कोई अपडेट ऐसी नहीं आ रही कि भर्ती आने वाली है कि नहीं आने वाली है। प्रदेश के प्राथमिक स्कूलों में शिक्षक बनने का सपना लेकर डीएलएड करने वाले अभ्यर्थियों को 4 साल से भर्ती का इंतजार है। पिछले 4 सालों में भर्ती तो नहीं आई, लेकिन डीएलएड उत्तीर्ण अभ्यर्थियों की संख्या अलबत्ता हर साल एक लाख सवा लाख तक बढ़ती जा रही है। इन अभ्यर्थियों के पास इन भर्ती के अलावा दूसरा विकल्प न होने के इंतजार के सिवा कोई दूसरा रास्ता भी नहीं है। आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो ये बात तो बिल्कुल सही है भाई, 2018 में यहाँ पर भर्ती आई थी, 2017 में स्कूलों में अड़सठ हज़ार पाँच सौ भर्ती की गई, उसके बाद 2018 में उनहत्तर हज़ार भर्ती आई, उसके बाद से कोई भर्ती यहाँ पर नहीं आई और छात्र जो है मांग कर रहे हैं, इंतजार कर रहे हैं, लेकिन अभी तक ये भर्ती जो है देखने को नहीं मिली है। उम्मीद है कि जल्द इन छात्रों को भर्ती मिल जाए, लेकिन अभी के लिए तो यही है कि कोई अपडेट अभी यहाँ पर दी नहीं गई है। यहाँ लिखा है कि प्राथमिक शिक्षक भर्ती ही एकमात्र विकल्प है। डीएलएड प्रशिक्षुओं के लिए प्रतिस्पर्धा भी कम नहीं है, एकमात्र प्राथमिक भर्ती में में ही इन्हें अवसर मिलता है। इसमें बीएड वालों को भी शामिल कर लिए जाने से इनकी प्रतिस्पर्धा बहुत बढ़ जाती है, जबकि बीएड वालों के पास प्राथमिक से लेकर इंटर तक के कॉलेजों में शिक्षक भर्ती में आवेदन का मौका मिला है। डीएलएड प्रशिक्षु आलोक मिश्रा का कहना है कि भर्ती न आने की वजह से डीएलएड के प्रति अभ्यर्थियों का जो रुझान है वो कम होता जा रहा है। ठीक है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। और सही बात है भाई, परेशानी तो है, चार साल से भर्ती नहीं आई है। अगर बीच में एक साल दो साल पर भर्ती आती रहे तो जाहिर सी बात है कि यहाँ पर सारे बच्चे पढ़ाई भी करते रहें और अच्छे से उनका जो काम है वो भी चलता रहे। चलिए अगली जो अपडेट है वो यहाँ पर एक बड़ी अपडेट आई है कि एनसीटी के मानक के अनुसार हो बीएड। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने आदेश दिया कि बीएड विषय के लिए सहायक आचार्यों की भर्ती एनसीटी के मानकों के अनुसार किया जाए। कोर्ट ने कहा कि एनसीटी की ओर से निर्धारित न्यूनतम योग्यताएं अधिक मान्य हैं क्योंकि इसका गठन विशेष अधिनियम के तहत हुआ है। यह आदेश न्यायमूर्ति सौमित्र दयाल सिंह ने अंजू सिंह सहित दो अन्य की याचिकाओं पर सुनवाई करते हुए दिया है। मामले में उच्चतर शिक्षा सेवा चयन आयोग ने बीएड विषय के लिए सहायक आचार्य के 75 पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन निकाला था। इसमें रेगुलेशन, इसमें निर्धारित न्यूनतम योग्यता यूजीसी के रेगुलेशन 2018 के अनुसार एमएड अथवा शिक्षा शास्त्र में परास्नातक भी अर्ह माने गए थे, जबकि इस संदर्भ में एनसीटी की ओर से निर्धारित न्यूनतम योग्यता किसी सामाजिक विज्ञान या गणित भाषा में परास्नातक के साथ ही एमएड डिग्री अथवा शिक्षा शास्त्र में परास्नातक के साथ बीएड डिग्री होना अनिवार्य है। तो यहाँ पर जो है आप देख सकते हैं ये अर्हता का संबंधित मामला है और यहाँ पर यही बताया गया कि एनसीटी के मानक के अनुसार जो है बीएड हो, उसी के आधार पर यहाँ पर जो चीज़ें हैं वो यहाँ पर की जाएंगी। ठीक है, तो अगर आपके काम की अपडेट है तो आप इसका जो है फुल स्क्रीनशॉट ले सकते हो और आप इसको आराम से जो है पढ़ सकते हो। ठीक है, चलिए अगली जो अपडेट है वो यहाँ पर हेल्थ विभाग में 4000 पदों पर जो है कम्युनिटी हेल्थ अफसरों की भर्ती होगी, उसके बारे में यहाँ पर अपडेट है।
स्वास्थ्य विभाग प्रदेश में 4000 हेल्थ कम्युनिटी ऑफिसर, जिसको सीएचओ कहते हो, की भर्ती करने जा रहा है। इसकी प्रक्रिया जल्द पूरी कर ली जाएगी। इन पदों पर बीएससी नर्सिंग उत्तीर्ण अभ्यर्थियों की नियुक्ति की जा रही है और ऐसे में इनको प्रशिक्षण देने की जरूरत भी विभाग को नहीं पड़ेगी, जबकि करीब पचपन सौ सी एच ओ की ट्रेनिंग चल रही है। इसके बाद करीब इक्कीस हज़ार हेल्थ एंड वेलनेस सेंटरों पर इलाज की सुविधा मिलने लगेगी। प्रदेश सरकार ने गाँव में डोर स्टेप पर इलाज की सुविधा मुहैया कराने का लक्ष्य रखा है। इसके लिए सी एच सी, पी एच सी के अलावा वेलनेस सेंटरों को सक्रिय किया जा रहा है। प्रदेश में ऐसे सेंटरों की संख्या करीब इक्कीस हज़ार है और हर सेंटर पर सी एच ओ की तैनाती है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि चार हज़ार कम्युनिटी हेल्थ अफसरों की जो है भर्ती होगी और उस पर जो है काम बहुत तेजी से चल रहा है। अगली जो अपडेट है वो जेईई मेन को लेकर के है। जनवरी व अप्रैल में परीक्षा व आवेदन शुरू हो चुका है। यहाँ पर लिखा है कि नई दिल्ली से एक अपडेट आई है, इसको देख लेते हैं। यहाँ पर इसमें लिखा है कि राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी, जिसको आप एनटीए कहते हो, ने गुरुवार को घोषणा की कि संयुक्त प्रवेश परीक्षा जेईई मेन 24 से 31 जनवरी 2023 के बीच होगी। परीक्षा का दूसरा सत्र अप्रैल में होगा। परीक्षा के लिए आवेदन 15 दिसंबर से लेकर के 12 जनवरी 2023 तक जमा किए जा सकेंगे। एनटीए की वरिष्ठ निदेशक साधना पराशर ने कहा कि परीक्षा तेरह भाषाओं में होगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो यहाँ पर जेईई मेन जो कि एक बहुत बड़ी परीक्षा होती है, उसके बारे में यहाँ पर बता दिया गया है कि 24 से 31 जनवरी तक आपकी जो है परीक्षा चलेगी पूरे आठ दिन। और यहाँ पर यह बताया गया कि आप आवेदन जो है 15 दिसंबर से लेकर 12 जनवरी तक आप इसका आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। तो फिलहाल ये रही कुछ आज की इंपॉर्टेंट अपडेट। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी लोग खुश रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।